नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu ATP में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं लेकर आया हूं आप लोगों के लिए अभिवादन, परिचय और शिष्टाचार दर्शाने के लिए अंग्रेजी वाक्य। यानी आप किसी से हाय हेलो कैसे करेंगे इंग्लिश में, किसी को अपना परिचय कैसे देंगे या अच्छी तरीके से बात कैसे करेंगे, उससे संबंधित बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंग्लिश सेंटेंसेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, जो आपको अभी रन करने वाला हूँ, आपको दिखाने वाला हूँ, एक एक करके प्रोनाउंसिएशन भी करके बताऊंगा और उसका मीनिंग भी आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए लेट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सेंटेंस है ईमानदार बनो। ये एडवाइस दे रहे हैं किसी को ईमानदार बनने के लिए, तो इसे हम कहेंगे बी ऑनेस्ट। ठीक है, एस साइलेंट होता है, केवल ऑनेस्ट बोलेंगे, बी ऑनेस्ट। सेकंड है कृपया अंदर आ जाओ। अच्छे से बोल रहे हैं, कृपया अंदर आ जाइए, तो इसे हम बोलेंगे इंग्लिश में प्लीज़ कम इन। ये तो इजी है, आगे बढ़ते हैं। आइए बैठिए, इसे शिष्टाचार कहेंगे, अच्छे से बात करना, व्यवहार करना, तो उसे हम कहते हैं कि प्लीज़ हैव अ सीट। आइए बैठिए तो प्लीज़ हैव अ सीट। निकल जाओ या फिर दफ़ा हो जाओ, तो किसी से आप अच्छे से बात नहीं कर रहे हैं, ऐसे बोल रहे हैं, तो आप बोलेंगे गेट आउट या फिर और यानी होता है या बी ऑफ। गेट आउट बोल सकते हैं या फिर बी ऑफ बोल सकते हैं। अगला है शोर या फिर हल्ला मत करो, don't make a noise. Noise यानी होता है हल्ला या फिर शोर। अपने जूते पॉलिश कर लो, शू पॉलिश कर लो, पॉलिश योर शूज। खड़े मत रहो, बैठ जाओ, don't keep standing, please sit down. हाथ ऊपर करो और लेट जाओ, hands up and lie down. चिल्लाओ मत, शांति से बैठो यानी चुपचाप बैठो, डोंट शाउट, सिट स्टिल या फिर सिट क्वाइट भी बोल सकते हैं। बेकार मत बैठो, कुछ तो करो, डोंट सिट आइडल। आइडल यानी बेकार होता है, ठीक है। डू समथिंग, कुछ करो। ध्यानपूर्वक सुनो यानी ध्यान से सुनो, लिसन अटेंटिवली। अटेंटिवली यानी होता है ध्यान से, और लिसन। मेरी बात सुनो, लिसन टू मी। तो देखिए दोनों में सुनने के लिए हम लिसन का यूज़ किए हैं। टी साइलेंट होता है तो लिसन नहीं पढ़ेंगे, लिसन पढ़ेंगे। नेक्स्ट है उठ जाओ और हाथ मुंह धो लो, गेट अप या फिर wake up and wash yourself, खुद को धो लो या वॉश योर, आप यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, wash your hand, wash your mouth, आप बहुत सारी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, या फिर वॉश योर सेल्फ, अपने आप को धो लो, ऐसे भी बोल सकते हैं। अपने काम से वास्ता रखो, मतलब अपने काम से मतलब रखो, तो आप बोलोगे माइंड योर ओन वर्क या फिर माइंड योर ओन बिजनेस।
मूर्ख मत बनो यानी कि बेवकूफ़ मत बनो, तो इसे हम बोलते हैं डोंट बी सिली। किसी को गाली मत दो, डोंट अब्यूज एनीबडी। तो डोंट का यूज़ हम कुछ चीज़ मत करो, मत दो, तो हम डोंट डोंट का यूज़ करते हैं। अब्यूज यानी होता है गाली देना, ठीक है। नेक्स्ट है आ, <clears throat> समय के पाबंद बनो, बी रेगुलर एंड पंचुअल। फर्श पर मत थूको, तो इसका होगा don't spit on the floor. इसे फ्लोर नहीं पढ़ेंगे, फ्लोर पढ़ेंगे। नेक्स्ट है कपड़े पहनो और तैयार हो जाओ, तो इसका होगा dress up and get ready. अपनों से बड़ों का कहना मानो, ओबे योर एल्डर्स। ओबे यानी बात मानना, आज्ञा मानना, एल्डर्स यानी होता है बड़े, हमारे जो बड़े हैं। अपने अध्यापकों का सम्मान करो यानी टीचर की रिस्पेक्ट करो, तो इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, रिस्पेक्ट योर टीचर्स। अब यहाँ पे यदि टीचर की जगह आप कहीं बोलते हैं कि अपने फ्रेंड का सम्मान करो, तो आप बोलेंगे रिस्पेक्ट योर फ्रेंड्स। अपनी बहनों का सम्मान करो, रिस्पेक्ट योर सिस्टर्स। तो बहुत सारे सेंटेंसेस बनते हैं। धूम्र का पान करना छोड़ दो, तो धूम्रपान का मतलब क्या होता है, सिगरेट पीना, उसे धूम्रपान कहते हैं। तो give up smoking, give up त्याग देना, छोड़ देना, उसे गिव अप करना बोलते हैं। दूसरों को मत चिढ़ाओ, डोंट टीज अदर्स। टीज यानी होता है किसी को चिढ़ाना। ठीक तरह से बैठो और ठीक व्यवहार करो, अच्छा बर्ताव करो। Sit properly and behave yourself. आशा मत छोड़ो, उम्मीद जिसे कहते हैं, उम्मीद मत छोड़ो, फिर कोशिश करो, फिर प्रयत्न करो। तो don't leave hope, try again. Leave यानी होता है छोड़ना। मुझे परेशान मत करो, डोंट डिस्टर्ब मी। कभी झूठ मत बोलना या फिर कभी झूठ मत बोलो, नेवर टेल लाइज। लाइज यानी होता है झूठ। किसी को बद्दुआ मत दो, डोंट कर्स एनीबडी। कर्स यानी होता है बद्दुआ देना किसी को। दूसरों से सज्जनता पूर्वक और नम्रता पूर्वक बातें करें, ये ब लिखा हुआ है, फॉन्ट यहाँ पे व दिखा रहा है, ठीक है। Speak gently and politely to others, यानी दूसरों से अच्छे से विनम्रतापूर्वक बात करना, तो ये लिखा हुआ है। सामान खोल लो और थोड़ा विश्राम कर लो, यानी कि आराम कर लो। तो सामान खोलने को क्या बोलते हैं, देखिए अनपैक द लगेज। लगेज यानी सामान, अनपैक करना यानी खोलना, टेक यानी लेना, सम रेस्ट कुछ आराम कर लो, तो रेस्ट करना यानी विश्राम करना। पहले गाय का दूध दूहना, उसके बाद क्या करना, दूध बिलोना। बिलोना देखिए बिलोना है ना, दूध बिलोना पता है, जिससे मक्खन वगैरह निकालते हैं। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल मतलब सबसे पहले मिल्क द काउ यानी गाय का दूध निकालना, and then and then churn the milk. Churn यानी होता है वही दूहना, बिलोना, सॉरी बिलोना को हम चर्न कहते हैं, मथना जिसे भी कहते हैं। इधर उधर मत घूमो, Don't wander here and there, here and there यानी इधर उधर, वॉन्डर यानी होता है भटकना, घूमना। मुझे मेरे किस्मत पर अकेला छोड़ दो, भाग्य पर अकेला छोड़ दो। Leave me alone on my fate, fate यानी होता है भाग्य। कृपा करके उस बूढ़ी महिला की सहायता करो, वृद्ध महिला लिखा उसे बूढ़ी भी बोलते हैं, बुजुर्ग। Please help that poor old lady, poor यानी गरीब, ओल्ड लेडी, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ओल्ड लेडी, बूढ़ी महिला। उसे कहो कि सीधा हो जाए, तो इसे हम क्या कहेंगे, Ask him to come round. Come round यानी ऐसे घूम के सीधा हो जाना, कम राउंड कहते हैं उसे। अपने जूते उतारो, टेक ऑफ योर शूज। देखिए वहाँ पे वियर योर शूज बोले, यहाँ पे टेक ऑफ योर शूज। बिना टिकट कभी यात्रा मत करो, Never travel without a ticket. घटिया बातें मत करो, डोंट टॉक लूज। लूज यानी होता है घटिया बात करना, उसे लूज कहते हैं। गंदे बालकों के साथ मत खेलो, यानी गंदे लड़कों के साथ मत खेलो। डोंट सॉरी मत मिलो, तो don't mix with bad boys. अब ऐसे बोलते गंदे बालकों के साथ मत खेलो, तो don't play with bad boys, ऐसे हो जाता। चपरासी से घंटी बजाने को कहो, Ask the peon to ring the bell. Peon मतलब होता है चपरासी। जल्दी जागने की आदत डालो, Try to be an early bird. Early bird यानी जल्दी सुबह सुबह उठ जाने को अर्ली बर्ड यूज़ करते हैं। दूर हटो और मेरी तरफ मत घूरो। गेट असाइड, असाइड यानी बगल हो जाना, दूर कर देना, उसे असाइड का यूज़ करते हैं। And do not stare at me, stare यानी होता है घूरना। पंक्ति में खड़े हो जाओ यानी लाइन में खड़े हो जाओ, तो उसे हम बोलते हैं stand in the queue. Queue मतलब होता है लाइन, पंक्ति लगना। अतिथियों के लिए स्थान छोड़ दो यानी मेहमान के लिए जगह छोड़ दो। Leave room for the guest. Room, room यानी जगह होता है, कमरे को भी रूम कहते हैं, तो बहुत सारे इसका मतलब होता है। स्पेस भी यूज़ कर सकते हैं, leave space, some space for the guest, ऐसे भी बोल सकते हैं, कुछ जगह छोड़ दो। अपने दांतों को ब्रश और बालों को कंघी करो। Brush your teeth and comb your hair, ठीक है। टीथ यानी होता है बहुत सारे दांत को, दांतों ने टीथ, एक दांत को टूथ बोलते हैं, ठीक है, और बहुत सारे दांत को टीथ बोलते हैं। नल बंद करो और लैंप बुझा दो। Turn the sorry turn the tap off, क्योंकि नल को हम टैप बोलते हैं, तो turn the tap off and put out the lamp. Put out यानी होता है बुझाना। लाइट जला दो, स्विच ऑन द लाइट. अब ऐसे बर्न द लाइट नहीं बोलेंगे, जलाने का मतलब ही बर्न होता है, और ये लाइट जलाने का मतलब होता है स्विच ऑन कर दो। तो देखिए same word to word meaning नहीं निकालना है, जैसे बोलते हैं वैसे ही बोलना है आपको। स्विच ऑन द लाइट, या हम इसे ये भी बोल सकते हैं कि लाइट का स्विच ऑन कर दो। मेरा बिस्तर बिछा दो, मेक माई बेड। देखिए मेक माई बेड, वैसे तो बिछाना फैलाना उसे स्प्रेड कहते हैं, फैलाना, लेकिन मेक माई बेड मेरा बिस्तर बिछा दो, बना दो, ऐसे यूज़ करते हैं। बत्ती बुझा दो, स्विच ऑफ द लाइट.
नेक्स्ट है फूल मत तोड़ो, तो तोड़ने को क्या बोलते हैं देखिए, डोंट, तो कुछ चीज़ मत करो तो डोंट का यूज़ करते हैं। प्लक है ना, प्लक क्या ना होता है तोड़ना, द फ्लावर्स, फूलों को मत तोड़ो, तो don't pluck the flowers, pluck यानी तोड़ना, उखाड़ना। उसे मत रोको, डोंट डिटेन हिम। अपने कोट के बटन और जूतों के बक्सुए बंद कर लो, यानी जूते के जो लेस वगैरह होते हैं उसे बोल रहा है। तो इतने लंबे सेंटेंस का देखिए, button up your coat, button up बोलते हैं बटन लगाने को, and buckle your shoes, buckle your shoes, buckle यानी वही बता रहा लेस बांधना, बकल योर शूज। नेक्स्ट क्या है, गाली गलौज की भाषा का प्रयोग मत करो, तो don't use abusive, abusive language, ठीक है, अब्यूजिव लिखा हुआ है। भविष्य में सावधान रहना, फ्यूचर में सावधान रहना, उसे हम क्या बोलेंगे, बी केयरफुल इन फ्यूचर। तो आज मैं इतना ही सेंटेंस लेके आया था आप लोगों के लिए। तो यदि आज की क्लास आपको थोड़ी पसंद आई हो तो उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। और यदि आज की क्लास थोड़ी भी पसंद आई हो, ऐसी आपकी और भी आपको क्लास चाहिए और इसकी आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका लिंक नीचे है, नहीं है तो टेलीग्राम में जाके सर्च कर लीजिए vishnu ATP, आपको पेज मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप आसानी से vishnu ATP सर्च कर लीजिए, वहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे, आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। और यदि आज की क्लास थोड़ी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, दिखता ईजी है लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है कि चीज़ को टाइप करना, बनाना। तो मेहनत पसंद आई हो और आज की क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।